भारत को अगर विभिन्न कल्चर्स का देश कहा जाए तो कोई गलत नहीं होगा। रीजन, हर एक रीजन में अलग-अलग तरीके की कल्चर है। ये रीजनल कल्चर्स कैसे बनी, ये टॉपिक है आपके Class 7th के Chapter 7th का हिस्ट्री में, जिसका नाम है Making Of Regional Cultures. Hello everyone, I am Rukmani Sharma और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ इस चैप्टर के टेक्सचुअल क्वेश्चन आंसर। आप वीडियो को एंड तक देखिए, आपको ये अच्छे से समझ में आ जाएंगे। इसके बाद मैं इसके एमसीक्यू और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की वीडियो बनाऊंगी, उनको भी आप जरूर देखें। वीडियो देखकर मुझे ये जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Please drop a comment in comment box and share the video. अच्छे लगे तो ही शेयर कीजिए। क्वेश्चन नंबर 1 में है मैच द फॉलोइंग। सबसे पहले जो इसमें ये जगह है ये है अनंत वर्मन। अनंत वर्मन कहाँ है? उड़ीसा में। फिर है जगन्नाथ, जगन्नाथ है पुरी में, नंबर 2। ये है महोदयपुरम, महोदयपुरम है केरला में, 3। ये है लीला तिलकम, दो पार्ट करिए, पहले लीला बोलिए फिर तिलकम बोलिए। लीला तिलकम है केरला में। इसके बाद है मंगल काव्य, मंगल काव्य बंगाल का है। यहाँ पर हम राइट कर, ये 4 हो गया और ये 5 हो गया। इसके बाद है मिनिएचर, मिनिएचर है कांगड़ा का, ये 6 हो गया। I think कि आपको समझ में आ गए होंगे ये। What is Manipravalam, इसको पढ़ने के लिए आप इसके दो पार्ट कर लीजिए, पहला है मणि और दूसरा है प्रवालम। अगर आप इसका शाब्दिक अर्थ देखें तो मणि का मतलब होता है डायमंड और प्रवालम का मतलब होता है मूंगा, जो कि संस्कृत का शब्द है। लेकिन मणिप्रवालम ये भाषा का नाम है, तो मणिप्रवालम इज ए लैंग्वेज। अब सेकंड पार्ट है क्वेश्चन का, name a book written in that language. Manipravalam भाषा में लिखी हुई, अ, एक किताब का नाम बताइए। The book written in that language is Leela Tilakam. इसको लीला पढ़िए, ये लीला है और ये तिलकम है, तो आपको याद रहेगा। अर्थात लीला, ये लीला हिंदी का व-, वर्ड है ये, और ये हो गया तिलकम, तो आप कभी भूलेंगे नहीं इस प्रकार से। Who were the major patrons of Kathak? Kathak के मेजर पैटर्न्स कौन थे? पैटर्न्स का मतलब हमें पता होना चाहिए। जो मॉनेटरी हेल्प दे आपको और प्रोटेक्शन भी दे तो वो कहलाता है पैटर्न। तो कथक के मेन, अ, जो पैटर्न्स थे वो कौन थे? वो थे Mughals. The Mughals were the major patrons of Kathak. What are the important architectural features of the temples of Bengal? Bengal के टेम्पल्स के जो आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर क्या होता है? गृह निर्माण कला, the art of making buildings.
तो जो बंगाल के टेम्पल्स हैं उनकी ये जो बिल्डिंग्स बनाने की आर्ट है उसके क्या फीचर्स थे? फीचर्स का मतलब होता है विशेषताएं क्या थी। Architectural features of the temples of Bengal are, number one, ये याद रखिए, डबल रूफ्ड, जो जिनकी यानी कि दोहरी छत होती थी उन्हें दो चाला कहते थे। फोर रूफ जिसकी चार छत होती थी उसे चौचाला कहते थे। दौचाला जैसे ऐसे लिखा जाएगा दौ चाला और ये लिखा जाएगा चौचाला, यानी कि चार छत। एक फीचर तो ये हो गया इसका। अब इसके बाद क्या है, comparative more complex four roofed structures, और ये ज़्यादा काफ़ी डिफिकल्ट होते थे जो फोर रूफ्ड बने हुए होते थे जिनमें चार छतें होती थी। Four triangular roofs placed on four walls, चार दीवारों पे फोर ट्रायंगुलर जो ट्रायंगल की शेप में होती थी ऐसी छत लगाई जाती थी। Moved up to coverage on curved line और ए पॉइंट, और एक पॉइंट तक वो उसको पूरे दीवारों को कवर करती थी। Built on a square platform, square platform पे बनती थी। इंटीरियर प्लेन होता था, वहाँ कोई डिजाइनिंग नहीं होती थी। Outer walls decorated with painting, जबकि जो बाहर की दीवारें होती थी उन पे पेंटिंग बनी होती थी। ऑर्नामेंटल टाइल्स, सजे हुए टाइल्स लगे होते थे। एंड टेराकोटा टैबलेट्स होते थे। टैबलेट का मतलब जिन पे कुछ लिखा हुआ होता था। Question number five, why did minstrels proclaim the achievements of heroes? जो मिनिस्टर्स होते हैं वो हीरोज की अचीवमेंट को क्यों अनाउंस करते थे, क्यों बताते थे? अचीवमेंट्स का मतलब होता है उपलब्धियां। Minstrels used to recite poems and songs. Minstrels वो आ, कविताएं गाते थे और साथ में आ, गीत गाते थे, which depicted the stories of the Rajput heroic deeds. Deeds का मतलब होता है काम, जो कि राजपूत हीरो के कारनामों की, जो बहादुरी के काम होते थे उनको, उनकी कहानियों को और उनके गीतों को गाया करते थे। By reciting such poems and songs, ऐसे गीत और कहानियाँ गाकर, गीत और कविताएं गाकर, these minstrels inspired others to follow the examples of Rajput. Minstrels दूसरे लोगों को प्रेरित करते थे कि वो राजपूतों के उदाहरण को फॉलो करें। Ordinary people were also attracted by these stories. आम लोग भी इन कहानियों से आकर्षित होते थे। Why do we know much more about the cultural practices of rulers?
than about those of ordinary people. आम लोगों की अपेक्षा हमें रूलर्स की क्या कल्चरल प्रैक्टिसेस थी उनके बारे में ज़्यादा क्यों जानकारी है? मतलब आम लोगों के बारे में उतनी जानकारी नहीं है जितनी कि किंग्स के बारे में। क्या रीजन इसका? We know much more about the cultural practice of ruler than about those of ordinary people because, कारण क्या है? Because ordinary people follow the cultural practices adopted by their kings और एम्परर्स। कि आम लोग तो वही चीजें करते थे जो उनके किंग और एम्परर किया करते थे, तो इसीलिए जब वो सेम ही कर रहे हैं तो उनके बारे में ज़्यादा जानकारी रखने की जरूरत ही नहीं है। जो किंग और एम्परर करते थे वही आम लोग करते थे। सेकंड रीजन क्या है? मोर ओवर, इसके अलावा people had faith in their rulers, लोगों को अपने रूलर्स में विश्वास था। They could not adopt other cultural practices which their ruler did not practice. वो दूसरे किसी चीज को अडॉप्ट ही नहीं करते थे, फॉलो ही नहीं करते थे जो उनके राजा नहीं कर रहे हैं। तो ये भी कारण था। Now question number seven, why did conquerors try to control the temples of Jagannath at Puri? Conquerors का मतलब क्या होता है? कॉन्कर का मतलब होता है जीतना। कॉन्करर्स का मतलब जीतने वाला। कि जितने भी विजेता हुए हैं उन्होंने पुरी के टेम्पल को, जो जगन्नाथ टेम्पल है उसको कंट्रोल करने की कोशिश क्यों की? पुरी आप जानते हैं उड़ीसा में है, रथ यात्रा निकलती है वहां पर, तो उसे कंट्रोल करने की कोशिश क्यों करी? The temple of Jagannath at Puri gained importance as a centre of pilgrimage. Pilgrimage होता है होली प्लेस, तीर्थ स्थल। गेंड का मतलब प्राप्त करना। जगन्नाथ टेम्पल जो कि पुरी में है उसने एक होली प्लेस के सेंटर के रूप में इंपॉर्टेंस बनाई। Its authority in social and political matters also increase. इसके साथ इसकी समाज में और पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल मैटर्स में जो पावर थी वो बढ़ती चली गई। हेंस इसीलिए conquerors try to establish control over the temple. Conquerors ने टेम्पल को कंट्रोल करने की कोशिश करी। They felt, वो ये फील करते थे that this would make their rule acceptable to the local people, कि ऐसा करने से जो लोकल लोग हैं वहाँ के रहने वाले वो उनके रूल को एक्सेप्ट कर लेंगे, स्वीकार कर लेंगे। Why were temples built in Bengal? Bengal में टेम्पल्स क्यों बनाए गए? Temples were built in Bengal because of the following reasons. Number one क्या था? इंक्रीज इन रिलीजियस फेथ, के धर्म में आस्था बढ़ रही थी। Mosque had already been built, वहाँ मस्जिदें पहले ही बन चुकी थी। Powerful people wanted to demonstrate their power and proclaim their piety. Piety का मतलब होता है पवित्रता। जो पावरफुल लोग थे वो भी अपनी पावर को दिखाना चाहते थे और अपनी पवित्रता बताना चाहते थे।
Low people also participated in the temple building. जो थोड़े ऑर्डिनरी लोग होते थे उन्होंने भी टेम्पल बनाने में पार्टिसिपेट किया। न्यू इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़, इकोनॉमिक होता है पैसे से संबंधित, अपॉर्चुनिटी का मतलब होता है अवसर। To people also help in temple setting up, के जो नया इकोनॉमिक पैसे से पैसा कमाने के जो अवसर मिल रहे थे लोगों को, इससे भी उन्हें टेम्पल बनाने में हेल्प मिली। Support of Brahmans to get idols placed in temples from huts. Idols का मतलब होता है मूर्तियाँ, और हट से उठाकर मूर्तियों को टेम्पल में रखा गया, इसमें ब्राह्मणों ने सपोर्ट किया, इसलिए भी टेम्पल बने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Describe the most important feature और features of the culture of your region. आप जिस रीजन में रहते हैं वहाँ की कल्चर के इंपॉर्टेंट फीचर्स बताइए। किस चीज़ पे फोकस करना है, वहाँ की बिल्डिंग्स पर, परफॉर्मिंग आर्ट्स पर और पेंटिंग पर। I I live in Delhi, मैं दिल्ली में रहता हूँ। राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, शुरुआत से ही, it has been a land of mixture mixed cultures. यहाँ पर बहुत सारी मिली जुली संस्कृतियाँ, संस्कृतियों की लैंड है ये, इन जगह है ये। इन ओल्डन डेज, पुराने समय में, it was invaded by a number of foreign rulers. यहाँ पर बहुत सारे फॉरेन रूलर्स ने अटैक किया। Some of them stayed here, कुछ उनमें से यहाँ ठहर गए for some time and and some settle down permanently, कुछ यहाँ पर परमानेंटली बस गए। They all affected its culture, उन सभी ने यहाँ की कल्चर, लैंग्वेज, रिलीजन, धर्म, सोसाइटी, समाज, आर्किटेक्चर, बिल्डिंग बनाने की कला को, आर्ट को, पेंटिंग को प्रभावित किया। स्टिल, फिर भी, we have buildings and monument build by Mughal emperors. अभी भी यहाँ पर मुगल एम्परर्स के द्वारा, स्लेव एम्परर्स के द्वारा, राजपूत रूलर्स के द्वारा और और भी बहुत सारे रूलर्स के द्वारा बनाए गए मॉन्यूमेंट्स हैं। वी हैव टेम्पल्स, टेम्पल्स हैं, मॉस्क, मस्जिदें हैं and many other such places, और ऐसी जगह हैं कंस्ट्रक्ट बाय डिफरेंट रूलर, जिन्हें अलग अलग रूलर्स ने बनाया है। Differences of cultures can still be seen in the areas of old Delhi and New Delhi. Old Delhi और न्यू दिल्ली की कल्चर में भी फ़र्क को देखा जा सकता है। Do you use different languages? क्या आप अलग अलग भाषा यूज़ करते हैं स्पीकिंग के लिए, रीडिंग के लिए, राइटिंग के लिए? Find out about one major composition in language that you use and discuss why you find it interesting. एक कोई भी कंपोजिशन लीजिए और उसके बारे में लिखिए आपको वो इंटरेस्टिंग क्यों है। For speaking I use Hindi, बोलने के लिए मैं हिंदी और पंजाबी यूज़ करता हूँ। फॉर रीडिंग, पढ़ने के लिए I use Hindi and English. For writing I use Hindi and English. Thus I use different languages for speaking, reading and writing. इस प्रकार मैं स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग के लिए अलग अलग लैंग्वेज यूज़ कर करता हूँ। आप अपनी भाषाएं आप इसमें लिख सकते हैं।
चूज वन स्टेट, एक स्टेट चूज करिए from north west south east and central India. For each of these prepare a list of foods that are commonly consumed, highlighting any differences and similarities that you notice. और इनके बारे में जो भी फिर डिफरेंसेस हैं उनको आप बताइए। पंजाबी नॉर्थ में है, मक्के की रोटी खाते हैं, सरसों का साग, राजमा चावल और दाल चपाती। राजस्थान वेस्ट में है, यहाँ पे दलिया, दाल, चूरमा और मामा कचौड़ी खाते हैं। केरला साउथ है, यहाँ पर rice and fish, idli sambar, dosa, dhokla ये खाते हैं। वेस्ट बंगाल ईस्ट में है, यहाँ राइस एंड फिश खाते हैं। मध्य प्रदेश में दाल चपाती और चावल दाल खाते हैं। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं इसके अभी इम्पोर्टेंट एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की वीडियो भी बनाऊंगी। Thank you.